नमस्कार, CME Patna यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग जीएस पेपर वन से रिलेटेड भारत श्रीलंका चीन की ट्रायंगल भू राजनीति को कवर करेंगे। और इससे पहले हम लोगों ने रसिया यूक्रेन और उसके साथ ही कॉप 26 से संबंधित मुद्दों को पहले ही डिस्कस कर लिया है, जिससे रिलेटेड वीडियो जो है वो इसी चैनल पर अपलोड किया जा चुका है, आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। और इसे विस्तार में आप लोग क्लासरूम प्रोग्राम में इसका हिस्सा बन सकते हैं, विस्तार में इसे क्लासरूम प्रोग्राम में बताया जाएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को। तो आज का टॉपिक है भारत श्रीलंका चीन की ट्रायंगल भू राजनीति। तो ये चर्चा में क्यों है? तो पहले है कि भू सीमा से संबंधित चीन का नया कानून 1 जनवरी 2022 से लागू हुआ है, इसीलिए चर्चा में बना हुआ है। और आगे देखते हैं कि भारत ने श्रीलंका को 900 मिलियन डॉलर का कर्ज दिया है ताकि श्रीलंका को एफडीआई बढ़ाने और खाद्य आयात में मदद मिलेगी। और श्रीलंका में वर्तमान समय में आपातकालीन स्थिति जो है वो बहुत ही बिगड़ी हुई है, आपातकाल स्थिति लागू है वहाँ पे, उसकी आर्थिक स्थिति भी खराब है। तो उसी के संदर्भ में भारत ने ये 900 मिलियन डॉलर का कर्ज दिया है। देखते हैं कि श्रीलंका की इस परिस्थिति में चीन की उपस्थिति बढ़ती जा रही है। क्योंकि श्रीलंका के जो वर्तमान स्थिति है वो खराब है, तो चीन वहाँ पे एक अवसर ढूंढ रहा है जिससे कि उसकी पकड़ जो है श्रीलंका में वो ज़्यादा बढ़ सके। आगे देखते हैं चीन का नया सीमा कानून क्या कहता है। तो इसमें है भूमि सीमाओं का परिसीमन और सर्वेक्षण और सीमा को स्पष्ट रूप से चिन्हित करने की बात की गई है। दूसरा पॉइंट है कि सीमावर्ती क्षेत्रों का प्रबंधन और रक्षा, यानी पीपल्स लिबरेशन आर्मी और Chinese people's armed police force अब सीमा की सुरक्षा करेंगी। और अंतर्राष्ट्रीय संबंध में सहयोग, जिसमें है समानता और पारस्परिक लाभ के सिद्धांत पर यह आधारित है। आगे देखते हैं भारत और श्रीलंका के संबंध क्या हैं, किस प्रकार हैं। तो भारत और श्रीलंका के मध्य हाल में ट्राइकोमली, जो ट्रिंकोमाली भी जिसे हम लोग कहते हैं, ट्रिंकोमाली ऑयल टैंक फार्म को विकसित करने हेतु समझौता हुआ है। और दूसरा पॉइंट है कि भारत और श्रीलंका ने चार स्तंभ पहल पर सहमति व्यक्त की है। इसको आपको इम्पोर्टेंट रूप से मार्क कर लेना है और अगर आए यहाँ ये एग्जाम में तो इसको इसी तरह से लिख लेना है। तो ये चार स्तंभ पहल कौन कौन से हैं? तो पहला है लाइन ऑफ क्रेडिट, दूसरा है आधुनिकीकरण, तीसरा है करेंसी स्वैप और चौथा चौथा है भारतीय निवेश। ये करेंसी स्वैप की बात जब हम लोग जापान संबंध को पढ़ेंगे तो वहां पे भी आता है। तो ये चारों स्तंभ आपको अच्छे से याद होने चाहिए। अब आगे देखते हैं भारत श्रीलंका चीन की ट्रायंगुलर भू राजनीति। तो हाल ही में चीन का उपग्रह ट्रैकिंग जहाज युआन वांग फाइव श्रीलंका के दक्षिणी हम्बनटोटा बंदरगाह पर पहुंचा। कौन सा? युआन वांग फाइव। ये नेम भी आपको इसी तरह से याद होने चाहिए जिससे कि आपके आंसर में फैक्ट्स ज्यादा अधिक सके। और आगे देखते हैं श्रीलंका पर चीन का पांच अरब डॉलर से अधिक का ऋण बकाया है, जिसे भुगतान न कर पाने के कारण श्रीलंका ने हम्बनटोटा बंदरगाह को निन्यानवे वर्ष के पट्टे पर दे दिया है। ठीक है, कितना ऋण बाकी था श्रीलंका पर चीन का? पांच अरब डॉलर से अधिक।
आगे देखते हैं, पूर्वी हिंद महासागर में पीपल्स लिबरेशन आर्मी यानी पीएलए की स्थायी उपस्थिति भारत को हिंद महासागर से होने वाले लाभों को प्रभावित करेगी और यहाँ पे तनाव की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है, जिससे कि अप्रत्यक्ष रूप से व्यापार पर बुरा प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। और सभी जो देश हैं वो अपने विकास कार्यों को छोड़कर या फिर विकास कार्यों से इतर जो अपना ध्यान है वो इन्हीं जो बाधाएँ हैं उसे दूर करने में लगाएँगे, तो इससे विकास कार्य भी प्रभावित होंगे जो दक्षिण एशिया देश होंगे उनके, ठीक है। आगे है, ऋण दबाव में श्रीलंका और भारत के द्विपक्षीय संबंधों पर बुरा असर पड़ा है। और आगे देखते हैं कि चीन ने श्रीलंका सरकार को ऋण जाल में फंसाकर विदेशी मुद्रा बहिर्गमन को नियंत्रित करने के लिए आयात प्रतिबंध नीति लागू करने पर विवश कर दिया है, जिससे भारत से आयात लगभग 19 प्रतिशत कम हो गया है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा आंकड़ा है, 19 प्रतिशत अचानक से कम हो जाना बहुत बड़ी बात है, किसी देश के लिए नुकसानदायक होता है। आगे देखते हैं, चीन के बढ़ते प्रभाव के विरुद्ध भारत और श्रीलंका संबंध कैसे हैं। तो इसमें कि भारत ने श्रीलंका के साथ आपसी असैन्य परमाणु सहयोग समझौता किया, जो श्रीलंका का पहला परमाणु संबंध चिन्हित करता है। नेक्स्ट है कि भारत ने श्रीलंका के मेगा प्रोजेक्ट मार्केट में प्रवेश किया, जो बुनियादी ढांचे के विकास पर केंद्रित है। और श्रीलंका सरकार ने भी भारत के साथ संबंधों को सुधारने हेतु रोड मैप तैयार किया है। इसमें क्या क्या है, तो श्रीलंका के सीता मंदिर, सीता एलिया के पवित्र पाषाण को अयोध्या में राम मंदिर के लिए सौंपने का प्रस्ताव भी हुआ है। तो ये राम और सीता जो है वो भारतीय जो जनसंख्या है उसमें कितना महत्वपूर्ण योगदान रखते हैं, उसको मद्देनजर रखते हुए श्रीलंका सरकार ने सीता मंदिर के पवित्र पाषाण को भारत को सौंपने पर राजी हो चुका है। और ये देखते हैं दूसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि तमिल मछुआरों के लिए कच्चा तीवू, तीवू द्वीप के क्षेत्र में मछली पकड़ने के अधिकार को मंजूरी दी गई है, ठीक है। और नेक्स्ट है कि सड़कों के निर्माण की भी बात की गई है। और आगे देखते हैं कि आगे की राह क्या होनी चाहिए, ये जो विवाद है, ये जो स्थिति है, उससे निपटने के लिए भारत को क्या करना चाहिए और फिर चीन को कैसे प्रतिसंतुलित किया जा सकता है। तो उसमें देखते हैं पहला पॉइंट कि श्रीलंका के साथ नेबरहुड फर्स्ट नीति को बनाए रखते हुए हिंद महासागर क्षेत्र में भारत के सामरिक हितों की रक्षा की जानी चाहिए और चीन की श्रीलंका में बढ़ती भूमिका को सीमित रखने के लिए भारत को जाफना में कांके संतुराई बंदरगाह और त्रिंकोमाली में तेल टैंक फॉर्म की परियोजना पर काम जारी रखना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ये होना चाहिए ना कि भारत की प्रतिबद्धता दिखे कि समय एक निश्चित समय में जितने भी कार्य है उसको कंप्लीट किया जा सके, क्योंकि एक उदाहरण हम लोगों ने वहां देखा होगा चाबहार में, जहाँ की रेल प्रोजेक्ट जो था वो किसी अन्य कंपनी को दे दिया गया था, सिर्फ इस आधार पे कि भारत की कंपनियां अपने कार्यों को समय पर पूरा नहीं कर पा रही थी। तो भारत को यह ध्यान रखना होगा कि जो भी प्रतिबद्धताएं भारत कर रहा है उसे वो निश्चित समय में पूरा कर सके, ठीक है। अगले पॉइंट पे देखते हैं कि भारत को प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अपनी सॉफ्ट पावर यथा सूचना प्रौद्योगिकी आदि का विस्तार कर लाभ उठाना चाहिए।
तो सॉफ्ट पावर में भारत की मजबूत पकड़ है, तो इसका फायदा भी भारत को उठाना चाहिए। नेक्स्ट है कि चीन के सीमा कानून में समानता और पारस्परिक लाभ के सिद्धांत पर विश्वास स्थापित करने हेतु खुले संवाद के माध्यम से क्षेत्रीय पहलुओं की समझ बढ़ानी चाहिए, ठीक है। और अंतिम है कि भारत को चीन की बेल्ट और, बेल्ट और रोड पहल बीआरआई में अपनी उपस्थिति दर्शाते हुए भारत प्रशांत विजन पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया, ये पॉइंट आप लोग लिख सकते हैं आगे की राह में, ठीक है, कुछ कुछ संशोधन के साथ। तो इस वीडियो में ये हमने देखा कि भारत श्रीलंका चीन की जो ट्रायंगुलर भू राजनीति है उसमें भारत को क्या करना चाहिए और वर्तमान स्थिति क्या है। और अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे भारत और इसराइल के संबंध, जो कि अगेन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है जीएस पेपर वन के सेक्शन टू के लिए, जहां से प्रश्न बनने की संभावना है, क्योंकि ये इसराइल में उथल पुथल की संभावना हमेशा बनी रहती है। और बीपीएससी ऐसा ऐसे क्वेश्चन अगर आप लोग पैटर्न देखें बीपीएससी के, तो ऐसा नहीं है कि जो करंट में है सिर्फ उसे ही बीपीएससी पूछ लेती है मेंस में, वो छः महीने पहले के न्यूज़ को भी कवर करती है। तो उस हिसाब से भारत इजराइल संबंध भी महत्वपूर्ण हो जाता है, तो जिसे हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ आप सभी से अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखें, धन्यवाद।